तो गाइस आप जेख सकते हैं कि BS3 और BS4 में कितना डिफ्रेंस है आप टेंक अंदर गैस बनती है और एर लोग लग जाता है तभी हमें बार बार इसको टेंक को ओपन करने का चाहिए हमारी बाइक स्टार्ट ना हो लेकिन इस बाइक तो हेलो दोस्तों वेलकम बैक होगे आपका फिर्टिक नई वीडियो में तो कैसे आप सब आयों बहुत अच्छे होंगे बढ़िया होंगे फर्स्ट क्लास होंगे तो भाइयो आज हमारे पास है रोइंफिल्ड बुलट 350 की दो बाइके अब दो बाइकों मैं आपको बता दू करों बाइक पुरां प्रचेस करेंगे उन्हें कौन सी बाइक लेनी जाएए बीस्ट्री थी यह तोजार सॉला मोडल और ऑपी बीस्पूर यह है सण 2018 मोडल तो एक बार वहाई जो कि आफ Krot क्या के उस्के बाद में अगली बात करेंगे कि तो कुछ इस तरह कि है हमारी जो की 2016 मोडल है और भाई मैं इसके आपको बता दो तो यह चल चुकी है अठावन हजार 38 किलो मेटर उसके बाद हम चलते हैं अपनी बीएस फॉर की तरफ यह भाई हमारी बीएस फॉर जानी मानी बाइक है आप सभी जानते हैं जो नए व्यूवर है वह इस बाइक को नहीं जानते होंगे जो पुराने वीडियो में देख सकते हैं कि इस बाइक के सा साउंड वाले से था शॉट बोटल और भाई हमारी बाइक पर लगा हुआ है फ्री फ्लो शॉट बोटल से जो कि पटा के मारता है सारे काम करता है लेकिन यह से लगानी चाहिए मैं रिगमेंट नहीं करूंगा तो भाई सबसे पहले बात करनें दोनों बाइकों में तो होगा कि इjust Steam जो हमारा जा रहा है यह जारा हमाँ चार्ल कोल कैंकरे सब्सter सूर्ट होता है जो कि हमारी टैंक की गयस को रिलेज करता ही अभी आगर हम स्कीब बात करें तो भाई है हमारी बिस भी एस त्री के अंदर कोई एक्स्टर पाइप नहीं को सब्सक्राइब नीए बिलकुल फेडिया है नहीं कोई यहां पर मत पर चारकोल पर नहीं नहीं है तो इसके अंदर रहे प्रॉब्लम हाती है जो कि विए स्टा करने का चाहिए ना हो लेकिन इस बाइक में ऐसा हमें कुछ करने ही जरूत नहीं है यह तो यह में इसका फ्यूल टैंक भाई इसका फ्यूल टैंक से थोड़ा बड़ा है आप देख सकते हैं आपको साथ फील ना हो यह इसका फ्यूल टैंक है और भाई यह हमारा फ्यूल टैंक है तो फ्यूल टैंक यहां से दोने साइड़ थोड़ा पतला है और इसका फ्यूल टैंक थोड़ा चोड़ा है जिससे थोड़ी हैवी से लगती है और इस थोड़ी कम अगली अगर हम बाद करें इस का चलना और यह थोड़ा कम सैलेंट चलता है तो जह अगली डिफ्रेंस के अगल हम बात करें तो भै én स्के मतलब बाई जो ढेल हमारी बेमारी बेर ऩे लिएपार होथारी बेस्वोर में हर चि़ीजे थे लिए फ्यूज है इंडिकेशन का अलग फ्यूज है है इंडिकेटर का अलग फ्यूज है और मीटर का अलग फ्यूज है लेकिन भाई इस बाइक में आसा कुछ नहीं है वो मैं आपको दिखाता हूं तो भाई यह जैसे कि मैं आपको इसका दिखाऊं फ्यूज वोक्स तो इस बाइक के अंदर मात चार फ्यूज आपको तेंगले मिल जाएंगे जो कि यहां पर एक पंदर एंपेर दस एंपेर और दो इस पेर फ्यूज है बाकि इसके अंदर दो फ्यूज नीचे हैं और इसके अंदर एक्स्रा कुछ नहीं है वहीं अगर हम बात करें अपनी ब्यस फोर होते हैं तो इस वाली के अंदर कम जो फ्यूज ہے और आखरी और सबसे बड़ा डिफ्रेंश को आप मता दूं तो भाई इस बाइक का जो बैंड पाइप होता है ना उसके अंदर कोई फिल्टर नीए फिल्टर नीए अगर आप बैजल बैंट रखना आपको बॉल्टर लगा हो तो इस वाले पके उंदर ज्यादा होते हैं तो जिससे अवाज कम हो जाती है और इस वाले पट्र इंदर बिल्कुल फेटर नहीं होते प्रिंट यह बिस लेंट पर लेकिन पड़नने के बाद भाद नहीं देगी पैंट भी आपको फिरी वाला लगाना पड़ेगा उसी के कि अब इसके वाज लाओड होगी अभी हम आपको सुना जता हूं दोनों बाइक के इंजन की अवाज तो सबसे पहले में स्टार्ट कर लेते हैं बिस थरी की पाइक अपनी तो भाई आप इसके इंजन को नोटिस करना कि इसकी आवाज इस वाली से ज्यादा है फिलो कर लेते ह आवाज के साथ साथ भाई इस बाइक में वाइब्रेशन भी ज्यादा है ब्याज के साथ साथ ब्याज फोर से वाइब्रेशन और इंजन नौइस दोनों जाता है इसकी वह इस भी कम है और भाई वाइब्रेशन भी कम है अब ही हम कर लेफे हैं बी एस फोर को स्टार्ट तो वाई इसके शलेंसर जाद आवाज आ रही है मैं इस धाथ रख लें पड़ेगा आप देख सकते हैं आवाज दोनों की आप देख सकते हैं इस वाले इंजन की वाज इस वाले इंजन से कम है अगर जब कि उस पर से अर्ष पर फ्रीफ़ू सालेंसर ने रहे तो इसके वाज लगा देख देख कि वाइज उससे कम हो जाएगी अब हम दोनों को एक साथ स्टार्ट करेंगे और मैं आपको दिखाता हूं कि वाइब्रेशन कौन्ज वाइब्रेशन कि कितना ज्यादा है कि वाइब्चए सालपड équकर्ण आएँ अडिए उफ्ट करेंगे इसंकर लो चैज करेंगे आपको दिख सकते हैं वाइब्रेशन आपको देखे है के सадноका कि कूँस बैक ज्यादा ली यह है आपको साफ साफ ठीक रहोगा और वीवाई कितने रही है चब रही है प यहिदंग तो कंपनी के इसके बंच बिए मध्याफ चाहए और इन देंड़ हे वाज है अब लिगा पातवन और होसा चेल चाहा है दो उसके बारे में भी जानकारी आपको देदूँगा बाग कि अगर आपको वीडियो पूसने तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नहीं तो चैनल को पर लिए सब्सक्राइब वीडियो देखें आपका बहुत हो धन्यवाद टाटा बाए बाए